So hi guys, hello everyone and good morning आप सबी को हैपी होली सबसे पहले तो हमारे सारे इंडियन फाउंडिंग मेंबर्स को सारे वीवर्स को और साथ ही साथ पूरे वर्ल्ड में जो लोग हमें देख रहे हैं उनका thank you very much और हैपी होली मतलब की भहिया होली का आप बस enjoy कीजिए क्योंके ये colorful हमारा ये तेवहार है बहुत ही रंगों से भरपूर है बड़ा ही colorful होने के साथ साथ जो है बड़ा enjoyment वाला भी है बट थोड़ी ज्यादा भी मस्ती ना करें limited होकर ये ही मस्ती करें और क्योंके हमारे खासकर founding member बहुत ही ज्यादा excited है जगा जगा पर वह होली भी मना रहे है कुछ लोगों ने जो फोटोग्रास वगेरा भी बेजे हैं किसे हम लोग बहुत enjoy कर रहे है लेकिन असली मज़ा तो आगे आएगा जब थोड़ा हमारा होली के रंगों के साथ साथ कुछ थोड़ा सा extra हमें जो है company के तरफ स्थला on passive के तरफ से wallet में हमें कुछ हलचल देखने को मिले तो don't worry दोस्तों on passive बना ही इसलिए है और यहाँ पर कुछ ना कुछ definitely आने वाले दिनों में हमारे wallets में भी हलचल होगी और उसमें भी थोड़ी colorful चीज़े होंगी wallet green हो जाएंगे पहले से ज्यादा better होंगे तो don't worry आपको on passive के साथ में लगे रहना है और पुरे होली को आप enjoy कीजे क्योंकि देखें तेवहार जो आते है उसका मतलब ही होता है enjoy कीजे क्योंकि यहाँ पर on passive नहीं था तो भी हम किसी ना किसी रूप में enjoy करी रहते हैं और फेस्टिवल का मज़ा ले रहते हैं वैसे होली भी एक बड़िया फेस्टिवल है उसको सही तरीखे से मनाएंगे तो इससे बड़िया भी कोई तेवहार नहीं है अगर इसके अंदर सही तरीखे से रंगों का इस्तेमाल करके और बिना वज़ा कि किसी को परिशान किये बिना इस तेवहार को मनाएं तो बहुत अच्छा है वैसे ऐसे लोग नहीं आप इंडिया में खास कर कि बहुत ज़्यादा किसी को परिशान कुछ बदमाश लोग ही होते हैं जो थोड़ी बहुत मस्ती करते हैं अजर्वाइस तो हमारे इंडिया सबसे बेस्ट है और यहाँ पर होली का तेवहार भी बड़ा ही प्यारा सा है तो बिल्कुल होली के जो है तेवहार को इंजोई कीज़े और साथ ही साथ अगर यहाँ पर मैं बोलू कि भाईया अगर क्या आज की डेट में इंफरमेशन देना जो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे वह है भाईया आज क्योंके मंडे है तो हमारी ब्रेंड न्यू वेबसाइट देखने को मिल सकती है कभी मंडे आती है कभी डियूजडे आती है बट आज जो है मंडे तो आ सकती है और हो सकता है कुछ कलरफुल भी हो क्योंके होली है अगर नहीं भी होती है तो वैसे भी वो कलरफुल ही होती है क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ जो है चीजे चलती रहती है वेबसाइट के ओपर तो जब भी आये तो उसे ज़रूर देखिएगा क्योंकि बैक आफिस का काम कभी भी थमता रही है 24 आवर्स जो है महाँ पर बैक आफिस की टीम काम कर रही होती है एक और चीजे आप पर बोलेंगे आज होली का तेवारी तो डेफिनिटली कई लोगों ने बोला है सर पेंडिंग विड्रॉल काफी टाइम से हमारा पेंडिंग पड़ा है और कुछ हमारे फांडिंग मेंबर थे जिनोंने कुछ वहाँ पर सपोर्ट में टिकेट लगाया है और बताए कि वहाँ पर हमने रिक्वेस्ट किये कि हमारा पेंडिंग विड्रॉल काफी टाइम से पेंडिंग है पर उन्हें सपोर्ट टिकेट लगाए या ना लगाए वह मेंटर नहीं करता है क्योंकि आप सपोर्ट टिकेट ज्यादा लगाएंगे तो वहाँ भी वह लोग कंफ्यूज हो जाएंगे तो बहतर ही है कि उसको अपने हाल पे छोड़ दीजे जब भी पेंडिंग विड्रॉल आना होंगे वह हमें मिल जाएंगे क्योंकि कुछ अप्डेट पहले इसको बार-बार मुझे बताना पड़ता है कि कि बल्क प्याउट को भी रोका गया है बट वह जल्दी क्लियर होगा उसमें भी आला कि टाइम हो गया है कंपणी ने काफी टाइम पहले कहा था उसका क्या हुआ है तो ट्रैफिक के लिए देखिए हमें अगेन मैं बोलुगा कि लास्ट जैसे पी एंजी वेबनार में और उसके पहली मिस्ट्रेश आये थे वह से कंपणी से रेटेट कुछ अपडेट नहीं दीती लेकिन यहाँ पर जिस तरह से रेलेक्स मूट में थे जैसे हमने कल भी बताय था पी एंजी वेबनार में तो यहाँ पर बैक एंड की टी के पारे में भी चर्चा है कीजे और साथ ही साथ जो है राइट इंफरमेशन लीजे क्योंकि मैंने बार-बार बोला है कि कहीं लोग बहुत ज्यादे एक्स्टा इंफरमेशन देदे अपनी तरफ से तो इस ताइप की इंफरमेशन से बचिए आपको समझदार है कि जब मिस festival का season चल रहा है उसे enjoy कीजिए लेकिन definitely यह बात है कि हम सभी के लिए यहाँ पर जो Mr. Ash ने तयार किया है on passive का system यह delay जरूर है बट यह late बहुत ज्यादा भी नहीं है थोड़ा सा wait और कीजिए तो bye bye and love you all